आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया है, उच्चतम प्रतिरोध क्या है जो निम्नलिखित प्रतिरोधों वाले चार प्रतिरोधकों के संयोजन के द्वारा पाया जा सकता है। और यहाँ पे हमें दिया गया है चार ओम, आठ ओम, बारह ओम और चौबीस ओम। तो हमें यहाँ पे उच्च प्रतिरोध का मान निकालना है, ठीक है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं कि उच्च प्रतिरोध का मान क्या होगा। तो हमें यहाँ पे चार प्रतिरोध के मान दिए गए हैं, ठीक है। हमें जब भी उच्च प्रतिरोध चाहिए रहता है, प्रतिरोध आर का जो मान है वो हमें हाई चाहिए, ठीक है, उच्च चाहिए। तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पे हम लोग प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, यानी कि चार प्रतिरोध दिए गए हैं तो आर वन धन यहाँ पे हो जाएगा, आर टू धन यहाँ पे हो जाएगा, आर थ्री, फिर ये हो जाएगा आर फोर के रूप में। तो इस तरह से हम लोग इनको श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तब हमें यह जो है समीकरण प्राप्त होगा, ठीक है। जब प्रतिरोध को हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो ये आपस में जुड़ जाते हैं। तो ये हो जाएगा आर वन धन आर टू और ये हो जाएगा आर थ्री और ये हो गया आर फोर. तो इसका जो इक्विवेलेंट हमें मिलेगा वही आर उच्च प्रतिरोध के मान को दर्शाएगा। तो यहाँ पे मान रखेंगे तो आर हाई जो है हमारे पास उच्च प्रतिरोध, ठीक है, इसे आर एच के रूप में दर्शा देते हैं। तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, चार ओम, आर वन का मान चार ओम है, आर टू का मान आठ ओम है और फिर आर थ्री का मान हमारे पास यहाँ पे बारह ओम हो जाएगा और फिर आर फोर का जो मान है वो चौबीस ओम हो जाएगा, ठीक है। तो आठ और चार को जोड़ेंगे तो बारह, बारह से बारह जुड़ेगा तो चौबीस, चौबीस से फिर हम लोग चौबीस को जोड़ेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा अड़तालीस, यानी कि अड़तालीस ओम का हमें उच्च प्रतिरोध प्राप्त होगा। तो इस तरह से हम लोग अपने प्रतिरोध को जोड़ेंगे और इसको हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ करके प्राप्त करेंगे तो उच्च प्रतिरोध का मान जो है अड़तालीस ओम हमें प्राप्त होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।